नमस्कार दोस्तों, competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है और मैं हूं आकाश सिंह। आज इस वीडियो पर हम छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण के दूसरे चैप्टर पर बात करने वाले हैं जो कि संबंधित है जनसंख्या से। पहले चैप्टर पर आधारित वीडियो ऑलरेडी यूट्यूब पर आ चुका है और अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो को देखने से पहले आप उस वीडियो को ज़रूर देख लें। उस वीडियो को जब आप देखेंगे तब आप मेरे फ्लो को, मेरे पैटर्न को समझ पाएंगे कि किस तरीके से आर्थिक सर्वेक्षण को हम डील कर रहे हैं। आर्थिक सर्वेक्षण डील करने का तरीका कुछ इस प्रकार है कि पहले हम टॉपिक का सार देखते हैं और उसके बाद cgpsc के पैटर्न पर आधारित, उसकी प्रवृत्ति पर आधारित हम एमसीक्यू भी सॉल्व करते हैं। एमसीक्यू सॉल्व करते समय ये पूरा ध्यान रखा जा रहा है कि सारे महत्वपूर्ण आंकड़े सम्मिलित कर लिए जाएं और हर प्रकार के पैटर्न को यहाँ पर हम कवर कर सकें। साथ ही साथ इस वीडियो को देखने से पहले नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक पर जो पीडीएफ दिया है उसे डाउनलोड कर लें, क्योंकि वो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि उस पर आप गोदागादी करने वाले हैं। गोदागादी करने का मतलब ये है कि जब आप उस पीडीएफ को हाथ में रखकर इस वीडियो को देखेंगे तो बहुत सारी अन्य महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी जो इस Economic survey के पेजेस पे शायद ना हो, उसे आप वहां पर नोट करेंगे। साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट दिखेंगे, उसे आप अंडरलाइन करेंगे और ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही हेल्प करेगी रिवीजन करने के लिए एग्जाम से एक दो दिन पहले। अब इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, अर्थात चैप्टर टू की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले एक और बात मैं कर लेता हूं और वो ये है कि CGPSC PRE का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है और पूरा छात्र समूह दो वर्गों पर भी विभाजित हो चुका होगा। एक वो वर्ग जो प्री क्वालिफाई कर चुका है और मेंस देने वाला है, हर्षोल्लास का अनुभूति कर रहा है, लेकिन साथ ही साथ चिंता की लकीरें भी उसके मस्तिष्क पर दिख रही है कि मेरा ये सब्जेक्ट कवर नहीं हुआ है, मैंने ये नहीं पढ़ा है, मैं कैसे करूं, क्या करूं, कहां करूं, रातों की नींद छीन गई है। तो देखिए, बिल्कुल भी घबराइए नहीं, आप एक अच्छा सिस्टमेटिक स्ट्रेटजी बनाइए, एक प्लान बनाइए और उस प्लान के आधार पर अपने डेली टारगेट्स को पूरा करते जाइए। डेली टारगेट्स पूरे करते करते वीकली टारगेट पूरा करिए और वीकली टारगेट पूरा करते करते मंथली टारगेट पूरा करते जाइए। अपने स्ट्रॉन्ग एरियाज़ को खोजिए, अपने वीक एरियाज़ को खोजिए, अपने वीक एरियाज़ को ज़्यादा टाइम दीजिए, लेकिन इन सारी चीज़ों के साथ साथ में डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस ज़रूर करिए, क्योंकि आंसर राइटिंग प्रैक्टिस ही अल्टीमेटली चेकर के दिमाग में ये डालता है कि आपको कितना पता था। क्योंकि अगर आपको पता बहुत ज़्यादा है लेकिन अगर आप उसे लिखे ही नहीं तो चेक करने वाले को नहीं समझ में आएगा कि आप कितनी अधिक जानकारी अपने पास रखते हैं। इसलिए आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कैसे किया जाए तो इस पर आधारित भी एक वीडियो मैंने यूट्यूब पर डाले हैं। हमारे चैनल पर जाकर, competition Community के चैनल पर जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं कि उत्तर लेखन के लिए महत्वपूर्ण बिंदुएं क्या हैं और आंसर राइटिंग करते समय उन चीज़ों को कैसे अप्लाई किया जा सके।
दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि वो छात्र जिनका प्री क्वालिफाई नहीं हुआ है, वो एक चीज़ अपने दिमाग में स्पष्ट तौर पर डाल लें कि आपके जीवन में बहुत सारी परीक्षाएं आएंगी, बहुत सारी परीक्षाएं आई हैं, बहुत सारी परीक्षाएं चल रही हैं और ये परीक्षा भी आपके जीवन का एक हिस्सा है, आपका जीवन इसका हिस्सा नहीं है। तो अगर इसमें अगर इस बार आपको सफलता नहीं मिली है तो उदास होना बिल्कुल लाजमी है। एक दो दिन आप उदास होइए, आप रोइए, गाइए, आप अपने मित्रों से बात करिए, आप अपने परिजनों से बात करिए, लेकिन आप निराश मत होइए, आप उदासीन मत होइए, आप दोबारा से बाउंस बैक करिए, क्योंकि ये एग्ज़ाम का नेचर है। ये एग्ज़ाम का नेचर कभी भी आपको फेलियर नहीं देता। ये एग्ज़ाम का नेचर ऐसा है कि हमेशा जब भी आपका एग्ज़ाम क्लियर ना हो तो आप अपने दिमाग में ये फिट कर लें कि ये आपका सक्सेस थोड़ा सा पेंडिंग ज़रूर हुआ है, लेकिन सक्सेस आपको मिलेगा ज़रूर। आप अपने आत्मविश्वास को बनाए रखिए और अपने आत्मविश्वास के दम पर हमेशा बाउंस बैक करिए। एक चीज़ ध्यान रखिए और अपने दिमाग में ये चीज़ चिपका लीजिए कि युद्ध जीतने से ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है युद्ध मैदान पर युद्ध करते रहना, क्योंकि अगर आप युद्ध ही नहीं करेंगे तो परिणाम कभी आपके पक्ष में नहीं आएगा। लेकिन अगर आप युद्ध करते रहेंगे तो आपके पास दो विकल्प होगा, या तो परिणाम आपके पक्ष में होगा या तो आपके पक्ष में नहीं होगा। तो it's better to go for two option. तो अपने आप को दोबारा से खड़ा करिए, दोबारा से तैयारी करिए। आपके पास एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, ACF का एग्ज़ाम है, Forest Ranger का एग्ज़ाम है, उस पर एकदम मन लगाकर भिड़ जाइए। निराश होने का समय नहीं है, उदास होने का जितना समय था उतना आपने बिता लिया है। अब दोबारा से अपने आप को खड़ा करके प्लान बनाइए और ACF की तैयारी पर भिड़ जाइए। तो चलिए शुरुआत करते हैं चैप्टर टू की, और चैप्टर टू आधारित है जैसा कि मैंने आपको बताया जनसंख्या पर। तो चलिए सबसे पहले प्रश्न पर हम नज़र डालते हैं और प्रश्न के साथ ही इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं। प्रश्न कहता है 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। ध्यान रखिएगा, पूछा गया है सुमेलित नहीं है, मैच नहीं हो रहा है। अब आपके सामने कुछ यहाँ पर ऑप्शंस आ रहे हैं। ऑप्शन एक, ऑप्शन एक कहता है सर्वाधिक अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला मुंगेली है। दूसरा ऑप्शन कहता है सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला सुकमा है। ऑप्शन सी कहता है न्यूनतम अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला बिलासपुर है, और वहीं ऑप्शन डी कहता है कि न्यूनतम अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला रायपुर है। अब इस सवाल का जवाब कहाँ पर है? इस सवाल का जवाब इस चैप्टर के सबसे पहले पेज पर है, जिसे आप महत्वपूर्ण बिंदु के नाम पर देखते हैं। ये आपको क्लियर नहीं दिखेगा, मुझे दिख रहा है बट आपको नहीं दिखेगा, और इसके कलर को मैं चेंज भी नहीं करूंगा, Economic survey का फ्लेवर मुझे चेंज नहीं करना है, इसीलिए पीडीएफ दिया गया है। पीडीएफ को आप डाउनलोड कर लें, एक तरफ पीडीएफ कर लें स्क्रीन पर, एक तरफ मेरे इस वीडियो को देख लें, पीडीएफ को देखते चले और वीडियो को सुनते चले, दोनों चीज़ साथ साथ चलते रहेगा। बहुत बढ़िया, एकदम बहुत बढ़िया मजा आएगा। तो चलिए, अगर आप इस पीडीएफ डाउनलोड कर लिए होंगे तो इस सवाल का जवाब आपको सबसे पहले पैराग्राफ पर दिखेगा, क्योंकि पहले पैराग्राफ पर ही बताया गया है कि 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाले जिले क्रमशः मुंगेली जिसमें 27.76% अनुसूचित जाति का है, यह बताया गया है। सुकमा जिला बताया गया है 83.47% अनुसूचित जनजाति के लिए। तो अगर इसी पॉइंट पर आप आगे बढ़ें तो यहाँ पर आप देखेंगे कि न्यूनतम अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाले जिला क्रमशः सुकमा एवं रायपुर हैं। अब इस पॉइंट पर आते हैं तो इस दिए गए जानकारी के हिसाब से हमें ऑप्शन सी पर कुछ बात होती हुई दिखती है और वो ये है कि न्यूनतम अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला बिलासपुर नहीं है बल्कि सुकमा है 1.10%। और इसी के साथ हम इसके उत्तर तक पहुंच चुके हैं और वो है ऑप्शन सी। अर्थात ऑप्शन ए ऑप्शन बी दोनों का जो ये प्रतिशत है और जो जिला है वो मैच कर रहा है, ऑप्शन डी पर भी मैच कर रहा है, लेकिन ऑप्शन सी में ये मैच नहीं कर रहा है। तो इस प्रकार से आपको ये सही जवाब मिल चुका है। अब अगर हम इसे दूसरे ग्राफ पर देखें तो यहाँ पर आपको अनुसूचित जाति जनसंख्या प्रतिशत दी गई है, जिसमें सबसे पहले नंबर पर आपको मुंगेली जिला देखने को मिलेगा 27.76% से, और सबसे न्यूनतम प्रतिशत वाला जिला देखने को मिलेगा सुकमा 1.11% से। और वहीं अगर जनजाति जनसंख्या प्रतिशत वाले इस इमेज पर मैं नज़र डालूं तो सुकमा जिला दिखता है 83.47% और न्यूनतम जिला दिखता है रायपुर 4.30%। तो ये हो गया अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति की सर्वाधिक और न्यूनतम प्रतिशत वाले जिलों का कहानी। अब इसे आपको कैसे कवर करना है, तो ये वाला जो आप ग्राफ देख रहे होंगे, इस ग्राफ में ऊपर के तीन जिले और नीचे के तीन जिले आपको याद रखने हैं, क्योंकि अवरोही क्रम वाले प्रश्न भी आपसे पूछे जा सकते हैं, असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर दोनों पर आधारित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और अगर आपको तीन जिलों के नाम याद हैं तो बहुत ही आसानी से आप सही ऑप्शन तक पहुंच जाएंगे। तो चलिए दूसरे प्रश्न से आगे बढ़ते हैं और दूसरा प्रश्न कहता है, राज्य में 27 जिलों के अनुसार दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर अर्थात 2001 से 2011 वाली अवधि में सर्वाधिक वृद्धि दर वाला जिला है। ऑप्शन ए दिखता है बलौदा बाजार, ऑप्शन बी दिखता है रायपुर, ऑप्शन सी हमको देखने को मिलता है बिलासपुर और ऑप्शन डी देखने को मिलता है रायगढ़। इसका जवाब कहाँ मिलेगा? इसका जवाब भी पहले पेज पर मिलेगा, महत्वपूर्ण बिंदु वाले पेज पर। और उस पहले पेज के इमेज में जाने से पहले हम ये जान लेते हैं कि जनसंख्या वृद्धि का क्या अर्थ है या पॉपुलेशन ग्रोथ रेट का अर्थ क्या है। तो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट अगर आप देखें तो population growth rate is the rate at which the number of individuals in a population increases in a given time period expressed as a fraction of the initial population. Initial population मान लीजिए 2001 में 100 है और 2011 पर अर्थात एक गिवन टाइम पर ये पॉपुलेशन 110 हो गई।
तो 10 लोगों की संख्या बढ़ी, डिवाइडेड बाई 100 करिए तो आपको ये 10% दिख जाएगा। अर्थात 2001 पर अगर जनसंख्या 100 है और 2011 पर 110 है तो कितना प्रतिशत का ग्रोथ हुआ है, तो 10% का ग्रोथ हुआ है। पॉपुलेशन ग्रोथ रेट अगर आप समझ गए तो आपको ये भी जानना चाहिए कि भारत और छत्तीसगढ़ में जनसंख्या वृद्धि दर की क्या कहानी है। भारत के परिप्रेक्ष्य में अगर आप देखें तो भारत में जनसंख्या वृद्धि दर 17.70% है और वहीं छत्तीसगढ़ पर यह जनसंख्या प्रतिशत आपको 22.61 देखने को मिलेगी। तो इस जानकारी के बाद अब हम इस इमेज पर चलते हैं और इसका जवाब हमें मिल जाएगा दूसरे पैराग्राफ में। छत्तीसगढ़ के 27 जिलों में दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर 2001-11 प्रतिशत में कुल जनसंख्या में सर्वाधिक बलौदा बाजार, कितना परसेंटेज ग्रोथ रेट दिख रहा है, 49.87 परसेंटेज, और न्यूनतम हमें दिख रहा है सुकमा पर 8.16%, जबकि छत्तीसगढ़ का है 22.61%। तो बलौदा बाजार अगर आपको यहाँ पर जवाब मिल चुका है तो टिक मार दीजिए ऑप्शन ए को, क्योंकि ये सही जवाब बनता है इस प्रश्न का। अब अगर आप इस ग्राफ पर नज़र डालें, इस बार ग्राफ पर नज़र डालें तो आपको बलौदा बाजार पर 49.87 परसेंटेज दिखता है, दूसरे नंबर पर बेमेतरा दिखता है 42.65 परसेंटेज पर, और उसके बाद कबीरधाम दिखता है 40.71 परसेंटेज पर। न्यूनतम अगर आप देखेंगे तो सुकमा है 8.16 परसेंटेज, सेकेंड लास्ट है बीजापुर और थर्ड लास्ट है बालोद 10.24% के साथ। तो ये हो गया कुल जनसंख्या वृद्धि दर वाला ग्राफ। इसमें भी आपको ऊपर के तीन और नीचे के तीन याद रखने हैं। अब अगले प्रश्न पर हम पहुंचते हैं और अगला प्रश्न आधारित है लिंग अनुपात या सेक्स रेशियो पर। जनगणना 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ में लिंग अनुपात के संदर्भ में निम्नलिखित को सुमेलित करें। ये रहा सुमेलित करे वाला क्वेश्चन का पैटर्न। एक तरफ ए बी सी डी करके एक सेक्शन दिया गया है एक कॉलम पर, और दूसरी तरफ कॉलम पर आपको जिलों के नाम देखने को मिलेंगे। कूट आधारित आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेंगे। सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला जिला, न्यूनतम लिंग अनुपात वाला जिला, अनुसूचित जाति में सर्वाधिक लिंग अनुपात और अनुसूचित जाति में न्यूनतम लिंग अनुपात, ये आपको मैच करना है। इस इमेज पर अगर हम आते हैं तो हमें ये जानकारी दिख जाएगी चौथे पैराग्राफ पर, और यहाँ हमको देखने को मिलेगा कि सर्वाधिक लिंग अनुपात कोंडागांव जिले पर है 1033 संख्या के साथ, अर्थात हजार पुरुषों में महिलाओं की संख्या 1033 है, अर्थात 33 महिलाओं की संख्या ज़्यादा है पुरुषों के मुकाबले। न्यूनतम हमें देखने को मिलेगा रायपुर में नौ के साथ। इस जानकारी के साथ हम इस प्रश्न पर अगर पहुंचे तो क्या सही जवाब तक हम पहुंच पाएंगे? तो चलिए देखते हैं। सर्वाधिक लिंग अनुपात वाला जिला हमने देख लिया यहाँ पर कोंडागांव, अर्थात ए का वन हमें सही ऑप्शन पर मिलेगा। तो ए का वन हमें ऑप्शन ए पर दिखता है और उसके बाद किसी भी ऑप्शन पर हमें ए का वन देखने को नहीं मिलता।
अर्थात सिर्फ एक जानकारी के साथ आप सही ऑप्शन तक पहुंच गए और सही ऑप्शन है ऑप्शन ए। ये एक तरीका है आंसर सॉल्व करने का। ज़रूरी नहीं कि जितने भी यहाँ पर मैच द फॉलोइंग वाले पॉइंट दिए हैं वो सारे जब तक आपको पता नहीं होंगे तब तक आप सही उत्तर तक नहीं पहुँच सकते। आपको जो भी जानकारी पता है उस जानकारी के आधार पर आप ऑप्शन की तलाश पर निकलें। सही ऑप्शन की तलाश पूर्ण हो जाने के बाद टिक मारकर आगे बढ़ें, टिक नहीं मारना है, गोला भरकर आगे बढ़ें। तो चलिए इस ग्राफ पर अगर आप नज़र डालें तो सबसे ज़्यादा लिंगानुपात हमें देखने को मिलता है कोंडागांव में। दूसरे नंबर पर 1023 संख्या के साथ दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा देखने को मिलता है और तीसरे नंबर पर हमें देखने को मिलता है बालोद जिला 1022 संख्या के साथ। न्यूनतम अगर हम देखें तो रायपुर देखने को मिलता है नौ संख्या के साथ, दुर्ग दिखता है और उसके बाद दिखता है कोरिया। अब छत्तीसगढ़ पर लिंगानुपात की कहानी तो हम समझ लिए, लेकिन अगर इसी कहानी को हम मैप के साथ में देखें या मानचित्र के आधार पर देखें तो आपको ये दिख रहा होगा कि जो दक्षिण वाला भाग है, राज्य का जो दक्षिण वाला भाग है, इसमें डार्क रेड कलर दिख रहा है और डार्क रेड कलर हमें दर्शा रहा है कि सेक्स रेशियो जहां पर 1020 से अधिक की संख्या है। तो इस तरीके से भी आप सही उत्तर तक पहुंच सकते हैं कि जो जनजातीय क्षेत्र वाले ज़िले हैं, ऐसे ज़िले जहां पर जनजातीय जनसंख्या का प्रतिशत काफ़ी ज़्यादा है, ट्राइबल्स ज़्यादा रहते हैं, वहां पर सेक्स रेशियो ज़्यादा है। और अगर आप ऊपर की ओर पहुंचे, अर्थात अगर आप नॉर्दर्न पार्ट ऑफ छत्तीसगढ़ देखें तो ये वो वाला क्षेत्र है जहां पर सेक्स रेशियो थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा। तो आप ये अनुमान एक ब्रॉड टर्म्स पर अपने दिमाग पर बनाकर चलिए, और वो ये है कि जो जनजाति क्षेत्र हैं, जनजातीय ज़िले हैं, वहाँ पर सेक्स रेशियो अच्छा देखने को मिलता है। ये उनका अपना सांस्कृतिक विशेषता है। अब आप मुझे बताएंगे कि ऐसा क्यों, कमेंट सेक्शन पर बताएंगे कि ऐसा क्यों, कि जनरली हम ऐसा क्यों देखते हैं कि जिस ज़िले पर जनजातीय जनसंख्या की प्रतिशत काफ़ी ज़्यादा होती है वहाँ पर सेक्स रेशियो भी काफ़ी अच्छा होता है। तो ये आप कमेंट सेक्शन पर बताएंगे। देखिए, जो भी सवाल मैं आप लोगों से पूछूं और कमेंट सेक्शन पर बताने को कहूं, आप ज़रूर बताएंगे, क्योंकि आपके कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलेगा, मुझे एनर्जी मिलेगी और मैं फिर उसके बाद ज़्यादा मेहनत करके ज़्यादा क्वालिटी वाला वीडियो बनाने का प्रयास करूंगा। आप लोग अगर नहीं करेंगे तो भी मैं क्वालिटी वाला वीडियो बनाऊंगा, ज़रूर बनाऊंगा, लेकिन अगर आप लोग कमेंट करेंगे, मेरे द्वारा दिए गए काम को अगर आप करके मुझे दिखाएंगे तो मुझे ऐसा आभास होगा कि जो मैं मेहनत कर रहा हूँ वो किन्हीं के लिए तो सार्थक ज़रूर हो रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे अब हम दूसरे प्रश्न पर नज़र डालते हैं। और दूसरा प्रश्न कहता है कि जनगणना 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ में प्रतिशत में सर्वाधिक शहरीकरण वाला जिला कौन सा है, अर्थात वो जिला कौन सा है जो सबसे ज़्यादा अर्बनाइज्ड है छत्तीसगढ़ में।
ऑप्शन के तौर पर हमें यहाँ पर देखने को मिलता है दुर्ग, फिर दिखता है रायपुर और फिर दिखता है बिलासपुर और फिर दिखता है उपरोक्त में से कोई नहीं। ये नन ऑफ the above बहुत ज़्यादा टेंशन देता था जब पांच ऑप्शन होते थे तब। अब चार ऑप्शन पर अगर नन ऑफ द अबाव आता है तो हम थोड़ा सा रिलैक्स हो जाते हैं। अब वो क्यों होते हैं, वो अगर आप लोगों ने पांच ऑप्शन पर नन ऑफ द अबाव को चूज़ करने के बाद cgpsc के आंसर की पर गलत होते हुए दिखा है तो आप वो तकलीफ बेशक समझ रहे होंगे। तो चलिए अब हम इस सवाल का जवाब इस इमेज पर खोजते हैं और इस इमेज के पैराग्राफ पर आपको ये दिखेगा, सेकेंड लास्ट पैराग्राफ पर आपको दिखेगा कि जनगणना 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ में प्रतिशत में सर्वाधिक शहरीकरण दुर्ग जिला में है 64.15% के साथ, और सही जवाब हमें मिलता है ऑप्शन ए और वह है दुर्ग जिला। एक बार फिर से बता दूं कि इमेज ब्राइट है, इमेज चमक रहा है, पीडीएफ डाउनलोड कर लें। बार बार आप लोगों को कह रहा हूं पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। इमेज बहुत ज़्यादा ब्राइट कलर पर आ रहा होगा, नहीं दिखेगा तो आप वीडियो फालतू है ऐसा सोचकर आप आगे मत बढ़िएगा। पीडीएफ इसीलिए दिया है मैंने आप लोगों को क्योंकि इमेज थोड़ा सा ब्राइट कलर पर आएगा और अगर ब्राइट कलर पर आएगा तो वीडियो पर तो आपको ये इमेज देखेगा नहीं, तो पीडीएफ आपको हाथ में लेकर रखना होगा अगर इस वीडियो को काफ़ी एफिशिएंट वे पर ख़त्म करना है तो। और वीडियो का और इमेज का कलर ऐसा ही रहेगा क्योंकि Economic survey में इसी कलर का था और वहीं से डायरेक्ट उठाकर यहाँ पर पावर पॉइंट पर इसे पेस्ट किया गया है। तो चलिए अब इस बार ग्राफ पर हम नज़र डालें तो सबसे ज़्यादा शहरीकरण हमें देखने को मिलता है दुर्ग पर, दूसरे नंबर पर देखने को मिलेगा रायपुर 59.08% के साथ, फिर दिखेगा कोरबा में 36.99% के साथ। लास्ट जिला जो हमको देखने को मिलेगा वो है बलरामपुर और यहाँ पर प्रतिशत की संख्या है 4.75% और उसके ऊपर आप पहुँचेंगे गरियाबंद, उसके ऊपर आप पहुँचेंगे जशपुर। तो आपको टॉप थर्ड और बॉटम थर्ड याद रखना है। फिर से आपको बता दूं क्योंकि असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर पर बेस्ड पैटर्न पर आधारित अगर प्रश्न आएंगे तो आप उसे आसानी से सॉल्व कर लें। तो इतना जानने के बाद अब थोड़ा भारत के परिप्रेक्ष्य में नज़र डालते हैं शहरीकरण को लेकर। ये छत्तीसगढ़ का ग्राफ है। छत्तीसगढ़ के ग्राफ पर आप देख रहे होंगे कि छत्तीसगढ़ में शहरीकरण प्रतिशत है 23.24%, अर्थात छत्तीसगढ़ का जितना भी पॉपुलेशन है उसमें से 23.24% ऐसा है जो अर्बन क्षेत्र में रहता है, या इतना प्रतिशत वाला भाग छत्तीसगढ़ का अर्बनाइज्ड है। भारत के परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो जो ग्रीन वाला पार्ट दिख रहा है, अर्थात जो डार्क ग्रीन वाले राज्य हैं वो राज्य ऐसे हैं जहां पर अर्बनाइजेशन बहुत ही कम है।
20% या उससे कम वाले राज्य ये होते हैं, जिसमें आपको उड़ीसा, बिहार, असम और हिमाचल प्रदेश देखने को मिल रहे हैं। और अगर आप डार्क रेड वाला सेक्शन देख रहे होंगे तो डार्क रेड वाला सेक्शन वो राज्य है जहां पर अर्बनाइजेशन का परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा है और बेशक ये डेवलप्ड स्टेट्स हैं जैसे कि गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरला और गोवा। छत्तीसगढ़ का अगर आप देखेंगे तो लाइट ग्रीन कलर पर आपको देखने को मिलेगा, अर्थात ऐसे राज्य जहां पर 20 से लेकर 25% तक जनसंख्या शहरीकरण में रहती है या फिर पच्चीस, 20 से 25% वाला भाग जो है वो अर्बनाइज्ड है। तो जैसा कि आपको पता ही है कि मैंने आपको इस ग्राफ पर बता दिया है कि छत्तीसगढ़ में जो अर्बनाइज्ड परसेंटेज देखने को मिल रहा है वो 23.24% है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न पर नज़र डालते हैं। अगला प्रश्न कहता है, जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में साक्षरता दर संबंधित सुमेलित करें, अर्थात लिटरेसी रेट पर आधारित कुछ प्रश्न अब आपसे पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन आपके सामने यह है कि सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला पहला दिखता है दुर्ग, दूसरा यहाँ पर आपको पॉइंट दिखेगा न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला सुकमा, तीसरा आपको देखने को मिलेगा अनुसूचित जाति में सर्वाधिक साक्षरता बालोद, और डी आपको दिखेगा अनुसूचित जाति में न्यूनतम साक्षरता दर सरगुजा। ऑप्शन आपको कूट रूपी यहाँ पर देखने को मिल गए। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कि साक्षरता दर या लिटरेसी रेट का अर्थ क्या है। The total percentage of population of an area at a particular time aged 7 years और above who can read and write with understanding, अर्थात 7 साल से ऊपर की उम्र होनी चाहिए और कोई एक भाषा को वो लिख सके अंडरस्टैंडिंग के साथ, तो उसे साक्षर कहेंगे। और टोटल पॉपुलेशन पे इसकी जो दर होगी उसे हम लिटरेसी रेट या साक्षरता दर कहेंगे। अब इस इमेज पर आ जाएं तो सबसे लास्ट पैराग्राफ पर इसका जवाब हमें देखने को मिलेगा कि जनगणना 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ में कुल साक्षरता दर में सर्वाधिक देखने को मिलता है दुर्ग में, अर्थात ए पॉइंट का मिल जाता है 1 दुर्ग, और ये आपको कहाँ देखने को मिल रहा है, ऑप्शन ए पर, ए का 1। तो इस तरीके से आप यहीं पर पहुंच गए सबसे सही जवाब पर, क्योंकि ऑप्शन, किसी भी ऑप्शन पर ए का 1 आपको देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन हम आगे भी बढ़ते हैं कि न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला दिया गया है सुकमा, और अनुसूचित जाति में सर्वाधिक साक्षरता अगर किसी जिले में देखने को मिलती है तो वो है बालोद, और न्यूनतम साक्षरता आपको देखने को मिलती है अनुसूचित जाति में तो वो जिला है सरगुजा। अंतर आपको देखने को मिलता है और ये बताता है कि छत्तीसगढ़ पे शिक्षा के स्तर पर जो लैंगिक असमानता है वो 20% का है, और किसी भी राज्य में महिला और पुरुषों के साक्षरता दर पर अगर अंतर बहुत ज़्यादा होगा, अर्थात उतना ही ज़्यादा अंतर है महिला और पुरुष के सामाजिक स्थिति पे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि लिटरेसी रेट भारत और छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में क्या है। तो भारत का लिटरेसी रेट है 74.0।
परसेंटेज और छत्तीसगढ़ का देखने को मिलता है सत्तर दशमलव दो आठ प्रतिशत। तो अगर किसी जगह आपको कोई एक लाइन दिखे और उसमें यह बताया जाए कि छत्तीसगढ़ की साक्षरता दर भारत के परिप्रेक्ष्य में कम है, तो आप उसे सही ऑप्शन के तौर पर चूज कर लेंगे, क्योंकि भारत पर है 74.04 और वहीं छत्तीसगढ़ पर है 70.28 परसेंटेज। तो चलिए अब हम अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं और अगले टॉपिक को कवर करते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित जिलों को अनुसूचित जाति जनसंख्या प्रतिशत के आधार पर अवरोही क्रम में व्यवस्थित करें, अर्थात बड़े से छोटे का क्रम हमें चूज करना है। ये रहा इमेज और इसके आधार पर हम सही ऑप्शन पर पहुंचेंगे। देखिए, अनुसूचित जाति जनसंख्या प्रतिशत के आधार पर हमें देखने को मिल रहा है कि मुंगेली जिला सबसे पहले नंबर पर है, दूसरे नंबर पर है जांजगीर चांपा और तीसरे नंबर पर है बलौदा बाजार। तो ये वो पैटर्न है जिसके बारे में मैं अभी तक बात कर रहा था कि आपको टॉप थर्ड और बॉटम थर्ड याद रखना है, क्योंकि अवरोही क्रम पर आधारित प्रश्न पूछ सकते हैं। तो चलिए सही ऑप्शन की तलाश पर निकलते हैं। पहला ऑप्शन दिखता है मुंगेली, जांजगीर चांपा, बलौदा बाजार। इसको देख के ही आपके मन में संतुष्टि आ गई होगी कि सही जवाब तो मिल चुका है, लेकिन आवश्यकता से अधिक वीरता वीरगति का कारण होती है, इसलिए बाकी ऑप्शन को देखना भी बहुत ज़रूरी है। बाकी ऑप्शन कहता है मुंगेली, बिलासपुर, जांजगीर चांपा। ऑप्शन सी कहता है जांजगीर चांपा, मुंगेली, बलौदा बाजार और ऑप्शन डी कहता है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो चलिए इस टाइम पर जो आपने वीरता दिखाई वो वीरगति का कारण नहीं बनती और सही ऑप्शन मिलता है ऑप्शन ए मुंगेली, जांजगीर चांपा, बलौदा बाजार। ये वीरता और वीरगति की कहानी से मैं आप लोगों के दिमाग में एक बात डालना चाहता हूँ कि जब भी आपको ये क्वेश्चन पढ़ें एग्जाम में, तो एग्ज़ाम का एनवायरनमेंट थोड़ा सा स्ट्रेसफुल रहता है और आपको अपने मानसिक चैतन्यता बनाए रखनी होगी। आपको क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना है कि क्वेश्चन पूछ क्या रहा है और आपको ऑप्शंस भी बहुत ध्यान से देखने हैं। कई बार हम बहुत हड़बड़ी में हो जाते हैं और हम ऑप्शन देखते हैं, बाकी ऑप्शन को देखे बिना ही हम सही ठीक करके आगे बढ़ जाते हैं। बाद में पता चलता है कि अरे यार गलत हो गया, लेकिन तब तक आप एग्ज़ाम हॉल से निकल चुके रहते हैं और अपने घर पर बैठे होते हैं अफसोस करते हुए। तो ऐसा गलती आप ना करें, इसलिए हमेशा बौद्धिक चैतन्यता, मानसिक चैतन्यता एग्जाम हॉल पर आप बनाए रखेंगे, ऐसी मेरी आपसे आशा है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न पर पहुंचते हैं कि पंचायत संचालनालय छत्तीसगढ़ रिपोर्ट 2019 के अनुसार सर्वाधिक ग्राम पंचायत किस जिले में है? Option A Raigarh, option B Rajnandgaon, option C Bilaspur और ऑप्शन डी महासमुंद। इसका जवाब कहाँ पर मिलेगा? तो इसका जवाब मिलेगा इस इमेज से। और सबसे अंतिम वाला जिला हमको देखने को मिलता है राजनांदगांव, और ये ग्राम पंचायतों की संख्या हमें देखने को मिलेगी। तो ये जनगणना 2011 के अनुसार हमें सात देखने को मिलता है और इस रिपोर्ट के आधार पर यह हमें देखने को मिलता है 814। तो दोनों ही रिपोर्ट के आधार पर राजनांदगांव ही टॉप पर आता है। तो जब भी आपको ग्राम पंचायतों की सर्वाधिक संख्या अगर किसी जिले पर पूछी जाए तो आप आंख मूंद कर राजनांदगांव की ओर चले जाएंगे और ऐसे ही ऑप्शन बी पर पहुंच जाएंगे राजनांदगांव। तो चलिए ये सवाल भी हमारा समाप्त होता है और उसके बाद हम अगले सवाल पर पहुंचते हैं कि कुल लिंगानुपात के आधार पर निम्नलिखित जिलों को अवरोही क्रम में व्यवस्थित करें। सेक्स रेशियो के आधार पर अवरोही क्रम पे व्यवस्थित करना है। पहला बालोद कोंडागांव दंतेवाड़ा, दूसरा है दंतेवाड़ा कोंडागांव बालोद, तीसरा है कोंडागांव दंतेवाड़ा बालोद और चौथा है इनमें से कोई नहीं। इतना देखने के बाद आपके दिमाग में आ गया होगा कि कोंडागांव में सबसे सर्वाधिक हमें लिंग अनुपात देखने को मिलता है, तो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी तो आप हटा दो, एलिमिनेट कर दो। अब दो ऑप्शन बच जाता है, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी। और सही जवाब की खोज में हम इस इमेज पर पहुंचते हैं और पाते हैं कि सबसे पहले नंबर पर कोंडागांव है, दूसरे नंबर पर दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा है और तीसरे नंबर पर बालोद है। तो इसका मतलब ये है कि हमारा ऑप्शन सी सही ऑप्शन देखने को मिलता है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर और अगला प्रश्न आधारित है कि सर्वाधिक अनुसूचित जाति लिंग अनुपात वाला जिला जनगणना 2011 के अनुसार कौन है? बस्तर, बालोद की धमतरी की राजनांदगांव। अब सही उत्तर हमें देखने को मिलेगा राजनांदगांव और ये अनुसूचित जाति में लिंग अनुपात रखने वाला जिला है। सर्वाधिक लिंगानुपात अनुसूचित जाति में हमें राजनांदगांव पर देखने को मिलेगा और वो है 1035। दूसरे नंबर पर है बालोद 1034 और तीसरे नंबर पर है धमतरी 1028। तो इस तरीके से सही ऑप्शन तो आप पहुंच ही चुके हैं। तो अगले प्रश्न पर हम पहुंचते हैं और अगले टॉपिक को भी कवर करते हैं। अगला टॉपिक या अगला प्रश्न जो है वो ये है, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति लिंग अनुपात वाला जिला। इसके पहले जो प्रश्न आपने देखा था वो अनुसूचित जाति लिंग अनुपात वाले जिले पर आधारित था और ये अनुसूचित जनजाति लिंग अनुपात वाले जिले पर आधारित है। पहला ऑप्शन दिखता है सुकमा, दूसरा दिखता है कोंडागांव, तीसरा दिखता है दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा और चौथा दिखता है बस्तर। सही जवाब कौन सा होगा? तो इस तर आ जाते हैं और देखते हैं दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा एक हज़ार सड़सठ संख्या के साथ और ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर बन जाता है। दूसरे नंबर पर बालोद दिखेगा और उसके बाद दिखेगा राजनांदगांव। तो चलिए अगले प्रश्न पर हम पहुंचते हैं और अगला प्रश्न कहता है कि जनगणना वर्ष 2011 के अनुसार आकांक्षी जिलों में हज़ार से अधिक जनसंख्या वाले गांव सर्वाधिक किस जिले में है? कमेंट सेक्शन पर आप बताएंगे कि आकांक्षी जिला योजना क्या है, क्या होता है इसका मतलब, और छत्तीसगढ़ क्या आकांक्षी जिला योजना के संदर्भ में कोई पुरस्कार भी हासिल किया है क्या? अगर ऐसा है तो वो कौन सा पुरस्कार है और अगर कोई रैंक मिली है तो कौन सा रैंक है, ये सारी चीज़ आप कमेंट सेक्शन पर बताएंगे। पहला ऑप्शन दिखता है बस्तर, दूसरा दिखता है महासमुंद, तीसरा दिखता है कोरबा और चौथा दिखता है राजनांदगांव।
अब अगर आप इस इमेज पर नज़र डालें तो हमें दिखेगा राजनांदगांव और ये है 450 हज़ार से अधिक जनसंख्या वाले गांव आकांक्षी जिले के। तो राजनांदगांव पर देखने को मिलेगा 450 संख्या के साथ, फिर दिखेगा महासमुंद पर दो सौ नवासी संख्या के साथ, फिर दिखेगा कोरबा में 288 संख्या के साथ। तो सही जवाब हमें दिखता है ऑप्शन डी और वो है राजनांदगांव। तो चलिए अब अगले प्रश्न पर चलते हैं और अगली कुछ कहानी समझते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि आकांक्षी जिलों में अनुसूचित जनजाति सर्वाधिक लिंगानुपात है। तो आकांक्षी जिलों में वो भी अनुसूचित जनजाति पर आधारित और वो भी लिंग अनुपात पर आधारित ये प्रश्न बन रहा है। तो अर्थात आपको आकांक्षी जिलों के साथ साथ अनुसूचित जनजाति और वो भी लिंग अनुपात पर कुछ जानकारी देखनी होगी और वो कहाँ से देखनी होगी वो मैं आपको बता दूंगा, तो घबराइएगा नहीं, अपने मनस पटल पर चिंता वाली लकीरें मत खींचिएगा। ऑप्शन ए है दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा, ऑप्शन बी है उत्तर बस्तर कांकेर, ऑप्शन सी है महासमुंद, ऑप्शन डी है कोरबा। और सही जवाब के लिए ये आ गया इमेज और इस पर आधारित हमें जवाब मिल जाता है ऑप्शन ए दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा। ये आप यहाँ पर देख ही रहे होंगे दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा, यहाँ पर आपको संख्या दिख रही होगी 1023, 918, ग्रीन वाला दिखता है 961 और पर्पल कलर वाला दिखता है 1067। जो ब्लू कलर है वो कुल लिंगानुपात दर्शा रहा है, जो रेड वाला है वो आपको अन्य पर दर्शाएगा, जो ग्रीन वाला है वो अनुसूचित जाति और जो पर्पल कलर वाला है वो अनुसूचित जनजाति की संख्या दिखाएगा। तो इस प्रश्न के लिए आपको ये पर्पल कलर वाले जो बॉक्स है उस पर नज़र डालना है और इस पर दी गई संख्या के आधार पर एक हज़ार सड़सठ दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा हमारा सही जवाब दिखता है। ठीक उसी प्रकार इस ग्रीन कलर के आंकड़ों पर आधारित भी प्रश्न बन सकता है, रेड कलर के पर आधारित भी बन सकता है और ब्लू कलर पर आधारित भी प्रश्न बन सकता है। ये इमेज Economic survey पर दिए गए हैं और जो डिस्क्रिप्शन लिंक पर पीडीएफ है उस पर भी दिया गया है, तो आप डाउनलोड कर लें। फिर से कह रहा हूँ, पीडीएफ डाउनलोड कर लें, वीडियो ज़्यादा मज़ा देगा। आगे बढ़ते हैं और उसके बाद इस इमेज पर नज़र डालते हैं। वीडियो अब अपने अंतिम पड़ाव पर पहुंच रहा है। यहाँ पर जिले का नाम है कुल आकांक्षी 10 जिले कोरबा, राजनांदगांव। छत्तीसगढ़ की कुल जनसंख्या प्रतिशत पर दी गई है और छत्तीसगढ़ की कुल अनुसूचित जाति में प्रतिशत दी गई है और छत्तीसगढ़ की कुल अनुसूचित जनजाति में प्रतिशत दी गई है। तो इसमें से आपको आकांक्षी जिलों पर आधारित ये पहली जो रो है उसे तो आपको याद रखना ही है, साथ ही साथ आपको ऊपर के तीन जिलों के बारे में भी जानकारी रखनी है। धार्मिक जनसंख्या, इसे मैंने पहले वीडियो पर भी डिस्कस किया था। सबसे ज़्यादा यहाँ पर जो जनसंख्या देखने को मिलती है वो हिंदू जनसंख्या है, फिर मुस्लिम, फिर अन्य धर्म, फिर ईसाई और फिर बौद्ध और फिर सिख और फिर जैन। ये जो आपको इमेज देखने को मिल रहा है ये इमेज आधारित है ग्राम पंचायत की संख्या पर। इस पर आधारित प्रश्न हमने ऑलरेडी देख लिया है, तो बहुत ज़्यादा चर्चा हम ना करें तो बेहतर ही होगा।
फिर उसके बाद छत्तीसगढ़ में साक्षर किशोर एवं युवा जनसंख्या प्रतिशत पर आधारित ये इमेज है। तो इसे आपको इसलिए याद करना है क्योंकि युवा प्रतिशत अर्थात आपका डेमोग्राफिक डिविडेंड के बारे में कुछ ये बताएगा, और साक्षर किशोरों की संख्या अर्थात ये वैल्यूबल ह्यूमन रिसोर्स हैं, अर्थात यही वो रिसोर्स है, यही वो संसाधन है, यही वो संख्या है जो हमारे राज्य को वृद्धि पर लेकर जाएगी, यही हमारी राज्य को विकसित करेगी। तो इसलिए इनकी संख्या पर आधारित भी आपको इस इमेज के सारे आंकड़ों को याद करना है। इस पर आधारित मैंने प्रश्न नहीं बनाए क्योंकि इसमें सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, तो आपको सारे ही आंकड़े याद रखने होंगे। अगला जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि यहाँ पर percentage of house hold availability की बात हो रही है कि कहाँ कहाँ पर कैसे कंडीशन है। तो छत्तीसगढ़ के जितने भी हाउस होल्ड हैं उसमें से गुड कंडीशन वाली जो परसेंटेज है वो 46.6 परसेंटेज है, लिवेबल अर्थात रहने लायक 49.5 परसेंटेज और डायलेपिडेटेड अर्थात जहाँ पर दिक्कत है वो है 3.9 परसेंटेज। तो गुड वाला परसेंटेज आप याद रखें, लिवेबल नहीं भी रखेंगे तो चलेगा। और ये सारे आंकड़े आधारित है सेंसस 2011 अर्थात जनगणना 2011 के ऊपर। Main source of drinking water अगर आप देखें तो सबसे ज़्यादा जो ड्रिंकिंग वाटर का सोर्स यहाँ पर देखने को मिलता है वो हैंड पंप के द्वारा है, जो कि है 58.4 परसेंटेज। अर्थात यहाँ पर शुद्ध पेयजल या फिर आप अच्छे पेयजल की अपेक्षा कर सकते हैं हैंड पंप के माध्यम से। फिर उसके बाद टैप वाटर से अर्थात नल कनेक्शन से जो पानी आता है उसमें 12.3 परसेंटेज देखेंगे। अब एसेट की अगर आप बात करें तो किसके पास कितना एसेट है वो सारी जानकारी इसमें लास्ट रो पर दी गई है, तो उतना ज़्यादा आपको डिटेल पे नहीं जाना है। आप यहाँ पर ड्रिंकिंग वाटर के सोर्स और percentage of household with condition के बारे में बस याद कर लें, उतना ही काफ़ी होगा। तो आगे बढ़ते हैं और कुल जनसंख्या महिला पुरुषों की यहाँ पर चलते हैं, और ये आधारित है महिला और पुरुषों की कुल संख्या से। देखिए 0 से 9 वर्ष तक में अगर आप देखेंगे ये, ये है आपका पॉपुलेशन पिरामिड, और ये पॉपुलेशन पिरामिड क्या बता रहा है तो ज़रा आप देखेंगे कि नीचे की ओर पर ये चौड़ा है, अर्थात इसका ब्रॉड, ये इसकी जो लेंथ है, इसका जो विड्थ है वो काफ़ी चौड़ा है। इसका मतलब ये है कि 0 से 9 वर्ष वाली संख्या 10 से 19 वर्ष वाली संख्या काफ़ी ज़्यादा है, अर्थात आपके पास युवा जनसंख्या ज़्यादा है। ये वही जनसंख्या है जब ऊपर आकर हमें देखने को मिलेगा कि कार्यशील जनसंख्या में तब्दील होगी। एक काम करेंगे, आप कमेंट सेक्शन पर आप इंडिया का पॉपुलेशन पिरामिड का फोटो क्लिक कर कर आप पोस्ट करेंगे और उसके बाद ये इमेज इंडिया के परिप्रेक्ष्य में कैसा बनता है वो हम देखेंगे। उसको देखने के बाद हम समझ पाएंगे कि छत्तीसगढ़ और इंडिया के परिप्रेक्ष्य में हमारी जो कार्यशील जनसंख्या है, हमारे राज्य की कार्यशील जनसंख्या है, वो छत्तीसगढ़ के कार्यशील जनसंख्या प्रतिशत से ज़्यादा है या कम है, तो तुलनात्मक रूप से हम देख पाएंगे।
अब इसमें अगर हम देखें अनुसूचित जाति महिला पुरुषों की संख्या, तो आपको यहाँ पर इमेज देखने को मिल जाएगा। आपको नीचे का बस याद रखना है 0 से 9 वर्ष, 10 से 19 वर्ष। देखिए इस पर आधारित प्रश्न मैं नहीं बनाया हूँ क्योंकि इस पर आधारित प्रश्न बहुत ज़्यादा ऐसे कभी पूछे नहीं गए हैं और शायद ही कभी पूछेगा, तो अननेसेसरली का मेहनत ना आप करना चाहेंगे ना मैं मेहनत करना चाहूँगा। लेकिन फिर भी खुदा ना खास्ता अगर प्रश्न पूछ लिया जाए तो इसलिए हमें ये सारी चीज़ हल्के फुल्के तौर पर याद रहनी चाहिए, हमारी नज़रों के सामने एटलीस्ट ये रहनी चाहिए, ताकि हम कुछ वहाँ पर गणित भिड़ाकर अपने दिमाग पर सही ऑप्शन तक पहुँच जाएं। तो इस प्रकार से आप देख रहे होंगे कि 0 से 9 वर्ष अगर आप जनसंख्या देखेंगे, महिलाओं पर देखेंगे तो 0 से 9 वर्ष आयु वर्ग में 21.93% देखने को मिलता है अनुसूचित जनजाति में, और वहीं पुरुषों की अगर आप संख्या देखेंगे तो 22.65% देखने को मिलेगा। तो ठीक उसी प्रकार 10 से 19 वर्ष का भी आप याद रखेंगे तो आपको युवाओं की संख्या ही बस याद रखनी है, इन सारे में से प्रायोरिटी बेसिस पर सबको याद नहीं रख रहा है। तो इसके साथ ही इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूं। आप घर पर रहें, सुरक्षित रहें, और तीसरा वीडियो बहुत जल्द ही उपलब्ध होगा, उसे बहुत ही बारीकी से आप पढ़ेंगे क्योंकि वो स्टेट इनकम या राज्य की आय पर आधारित होगा, उससे प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो आपको कोई और भी डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन पर आप पूछ सकते हैं, आपको कोई सुझाव भी देना होगा तो भी आप कमेंट सेक्शन पर दे सकते हैं, लेकिन आपको कमेंट सेक्शन पर मेरे द्वारा पूछे गए सवालों के जवाब तो अनिवार्य रूप से देने हैं। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।